थानाचेत्र के गाउं रोताप समय पर राजपूर कला श्रिव कॉल ढाबा विनोध यादब ने सतनाम और फुक कक्का को एक गोली मार कर हत्या कर दी सतनाम की मौके पर ही मौध हो गई परिवार पुलिस के लोग मजगवा स्वास्थ केंद्र लेकर पहुँचे मृतक की पतनी परमजीत कॉर ने बताया कि एनी शिवनगर गाउं के डॉक्टर सुभाश और टेक चंद ने मेरे पती सतनाम सिंग का जगडा नशे की दवा बेचने और इंग्जेक्शन नशा बेचने पर हुआ था सतनाम सिंग डॉक्टर सुभाश नगर से मना कर रहा था कि तुम नशे का समन मत बेचो इसी बात को लेकर दोनों में जगडा शुरू हो गया जगडा इतना बढ़ गया कि सतनाम सिंग की हत्या हो गई मरतक की पतनी ने बताया कि हमारे मामा कालू कुलवंत सिंग और उनकी पतनी बिमला कौर और उनका लड़का काकूर्फ जलेवी के घर जाकर डॉक्टर सुभाश पहुँचा था इसी बीच राजपूर कला गाउं का विनोद्यादव भी पहुँच गया गाड़ी हटाने को लेकर सतनाम सिंग और विनोद्यादव की विजगडा होने लगा विनोद्यादव ने कार से तमंचा निकाल कर सतनाम के गोली मार दी जिसकी मौके पर ही मौत हो गई पुलिस को सूचना मिलने पर थाना सिरौली थाना अली गंज आधी पुलिस प्रशासन रोतापुर गाउं पहुच गया पुलिस चेत्रादिकारी भी गटना इस्तल पर पहुचे है जार्च परताल चल रही है हत्या रोपी विरोध यादब थाने में पहुच गया है पुलिस उसे बूचताच कर रही है है जारकन मारने की दंकी दी तो आपसे में जगडा हो गया तूसी टाम उसने गोली मार दी कुली गोली जब नाम बनोधा है कहां के रहने वाले राजपुर के उसका धाबा है जो आपका क्या नाम है बटा मेरे नाम परमजीत कोर है और आपके पती कनाम जो गूली लगी है कौन है अपके बहुया है क्या मामना विवास कुछ निपार लड़ा हुई ति वह तो भाहिं रहता है वह हमारे खेत पर मुद्यार मारके गोली भाग के हम जब आए तो होती दर निकल गया चाहर भाई आज बहुत के रहने वाले हम तो इदर रहता पर गया अच्छा गोली मारने वाली हो राजबुर कला का यह कोई जगड